एक सवाल ये आया है, आ, शादी, एक मिनट रुकिए, मैं इसको स्क्रीन बिग कर लेता हूँ। शादी कब होगी, कहाँ होगी, किससे होगी, क्या ये पहले से ही लिखा है? प्लीज़ बोलिए, बहुत ज़्यादा परेशानी है। जी हाँ, शादी कब होगी, कहाँ होगी, किससे होगी, ये सब पहले से लिखा है। बल्कि सिर्फ शादी नहीं, बच्चे कब होंगे, कैसे होंगे, ज़िंदगी में सब चीज़ें पहले से लिखी है। जो कलम को अल्लाह ताला ने बनाया था उसमें सब कुछ को लिख दिया, तो ये सब लिखा हुआ है। हाँ, ये सब पहले से लिखा हुआ है। और लिखा हुआ है, इससे क्या मिलता है? इससे ये मिलता है कि अल्लाह ताला के इल्म में है। देखिए, लिखने में दो टाइप का लिखना है, ये बात भी बता दूं। एक है तकदीर जो लौहे महफूज में है, वो नहीं बदलती, लेकिन एक दूसरी तकदीर जो मुअल्लक तकदीर है, ये तकदीर बदलती है। मतलब जो सालाना तौर पर नाजिल होती है, जो फैसले जैसे लैलतुल क़द्र में अब आने वाले हैं कि आगे आने वाले साल में क्या क्या फैसले हैं वो नाजिल होने वाले हैं। तो ये जो तकदीर है, जो मुअल्लक तकदीर, ये बदलती है। जैसे मिसाल के तौर पर किसी को कुछ रिस्क मिलना था, एक लाख रुपए रिस्क मिलना था साल भर में, सपोज करिए मिसाल, और फिर उसके बाद वो नेक काम करने लगता है, रिश्तेदारों के साथ रिश्तेदारियां जोड़ने लगता है। अब एक लाख की जगह उसको दो लाख हो सकता है मिल जाएंगे, क्योंकि उसकी वो तकदीर बदलती है। और हो सकता है किसी के ऊपर एक परेशानी आने वाली थी, लेकिन उसने दुआ की अल्लाह से, बहुत इखलास से दुआ की, तो अल्लाह ताला ने वो चीज़ तो नहीं दी, लेकिन उसकी आने वाली परेशानी को अल्लाह ताला ने रोक दिया। तो ये तकदीर बदलती है मुअल्लक, ये साल में जो साल में नाजिल होती है एक बार लैलतुल क़द्र में, या माँ के जब कोख में बच्चा होता है तब जो तकदीर लिखी जाती है वो भी बदलती है, लेकिन लौहे महफूज में जो है वो अल्लाह के इल्म के बुनियाद पर है और वो चीज़ नहीं बदलती, अल्लाह को पहले से पता है।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।